हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग। आज की रीडिंग का टॉपिक आपको पता चल ही गया होगा कि क्या टॉपिक है। next 15 days में ऐसा क्या होने वाला है जो आपको पहले जानना ज़रूरी है। ये टॉपिक मैंने इसलिए लिया है क्योंकि 15 डेज़ में आपकी एनर्जीज कैसी रहेंगी और आप पहले ही जान लीजिए कि क्या-क्या हो सकता है। तो यहाँ पर आपको दिख रहे हैं एंजल नंबर्स। आज मैंने लिए हैं एंजल नंबर। इन एंजल नंबर में से अगर आपको कोई दिखाई देता है तो बहुत ही अच्छी बात है, फिर तो आप वो पाइल चूज़ कर ही सकते हो। दोनों में से जो एंजल नंबर आपको दिखाई देता है। अगर नहीं भी दिखाई देता तो जो आपको कनेक्ट कर रहा है, आपको लगता है कि ये एंजल नंबर आपके लिए है, आप उसे चूज़ कर सकते हो। यहाँ पर मैंने दोनों ही आपको बता दिए हैं, दिखा दिए हैं पिक्चर में, तो आप इन दोनों में से कोई भी चूज़ करें। और दूसरी बात, ये General reading है तो इसलिए जनरल मानकर चलिए और अपने लिए ओपन माइंडेड होकर इसे देखिए। हर किसी को ये रेजोनेट हो, हम तो कोशिश यही करते हैं, पर समटाइम्स ऐसा होता है कि जनरल होने के कारण सारी चीज़ें रेजोनेट नहीं हो पाती, तो इसलिए थोड़ा दिल खोलकर और मन खोलकर इसको देखें, ओपन माइंडेड होकर देखें तो ज़्यादा अच्छे रिजल्ट आपको मिलेंगे। अब मैं बात करने वाली हूँ यहाँ पर पाइल नंबर वन की, जिन्होंने इस एंजल नंबर को चूज़ किया है, जिन्होंने इलेवन इलेवन की एनर्जी को चूज़ किया है। हम देखेंगे आने वाले पंद्रह दिन आपके लिए क्या लेकर आ रहे हैं। मैं जो जो दिखाई देगा मुझे, मैं सब बताने की कोशिश करूंगी। तो भगवान को कनेक्ट कीजिए अपने साथ और उसके बाद अपनी रीडिंग को लेने की कोशिश करें, क्योंकि इससे रीडिंग जल्दी रेजोनेट होती है और अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलते हैं। अब बात करते हैं नंबर वन पाइल की, इलेवन इलेवन की एनर्जी की। चलिए, यहाँ पर फर्स्ट कार्ड है the fool. The fool की एनर्जी सबसे पहली एनर्जी है और यहाँ पर ये फूल आपको बता रहा है कि आप कहीं ना कहीं कोई गलती ना करें, आपको गलतियाँ नहीं करनी। next 15 days अपनी एनर्जी को बहुत संभाले रहना है। आप एक ना इमेच्योर वे के साथ आगे बढ़ने वाले हो, क्योंकि यहाँ पर मुझे ये लगता है कि आप में से बहुत से लोग केयरलेस हो जाएंगे। किसी बात की परवाह ना करना, अगर कोई काम भी शुरू किया है तो उसके लिए बहुत ज़्यादा परवाह नहीं है। हाँ, मन में चल रहा है कि करना है, करना है, करना है, पर ऐसा नहीं है कि आप रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने को तैयार हो। आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी की कमी मुझे यहाँ पर बहुत ज़्यादा दिख रही है। छोटे बच्चे जैसा बिहेव रहेगा next 15 days, एनर्जीज ऐसी रहेंगी। और इसके साथ साथ आप पुरानी यादों में बहुत ज़्यादा जगल करोगे। बहुत पुरानी यादें आपको सताएंगी, आपको दिखेंगी, आपको याद आएंगी। आपको ऐसा लगेगा जैसे पहले बच्चे थे तो बहुत अच्छा समय था, बहुत अच्छा टाइम था, कहाँ फंस गए हैं, कितना काम है, कितने प्रेशर है, कितनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं। तो ऐसे कुछ थॉट्स आपके मन में आएंगे। पर आप में से बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो इस टफ टाइम से निकल जाएंगे।
आपको ऐसा महसूस होगा कि ये टाइम बहुत टफ है और आपको एक ऐसी स्थिति में चलना पड़ता है जहां हर समय बैलेंस करना पड़ता है, हर समय चीज़ों को संभाल कर चलना पड़ता है, हर कदम फूक फूक कर रखना पड़ता है। तो कुछ ऐसा थॉट प्रोसेस आपका रहेगा next 15 days. आप में से बहुत से लोग अपने जो भी इन्वेस्टमेंट्स की हैं आपने उसके लिए सोचेंगे और आप ये भी देखेंगे कि आपने पास्ट में क्या किया, प्रेजेंट में क्या किया और फ्यूचरिस्टिक अप्रोच भी आपकी रहेगी कि फ्यूचर में आप क्या करेंगे। तो ये थॉट प्रोसेस आपका ऐसा है जो पुरानी यादों में भी रहेगा और फ्यूचर की यादों में भी रहेगा, पर आप प्रेजेंट में नहीं जी रहे होगे। प्रेजेंट में आपकी एनर्जी केयरलेसनेस वाली है, तो इसलिए इसको बैलेंस कीजिए क्योंकि ये ज़रूरी है। अगर आप पास्ट के बारे में सोचते रहेंगे, प्रेजेंट के बारे में नहीं सोचेंगे और फ्यूचर के बारे में सोचेंगे तो जीना तो प्रेजेंट में चाहिए। वही असली जीना होता है, वही असली बैलेंस होता है। जब आप जो कर रहे हैं इस समय पर वो आपके कर्मा है और वो आपके कर्म, आपके पिछले कर्मों को और आपके आगे के कर्मों को सुधार सकते हैं। तो इसलिए प्रेजेंट में जीना सीखें। जो लोग पास्ट में जीते रहते हैं वो कुछ नहीं कर पाते और जो फ्यूचर में जीते रहते हैं वो हसीन सपने बनाते रहते हैं। तो सपने भी ना ज़्यादा बनाएं, बल्कि काम करें, कर्म करें। कर्म सबसे बड़ी चीज़ है। काम के बिना किसी की कोई वैल्यू नहीं है। आपको आपके काम से जाना जाता है, आपकी जो प्रतिष्ठा है वो आपके काम से बनती है। हर कोई इंसान जब किसी से मिलता है तो वो ये पूछता है कि आप काम क्या करते हैं। आपका नाम पूछा जाता है, आपका काम पूछा जाता है और कोई अस्तित्व बनाने का ज़रिया नहीं है। इसलिए अपने अस्तित्व को अगर आप कायम रखना चाहते हो तो next 15 days बैलेंस करना सीखो और वही वही काम करो जो प्रेजेंट में आप कर रहे हो। पास्ट की एनर्जीज में रहना अच्छी बात है, पर इसका मतलब ये नहीं है कि आप प्रेजेंट की सिचुएशन को सोचो ही नहीं। तो प्रेजेंट में जितना ज़्यादा आप केयरफुल हो जाओगे उतना ही आपके लिए अच्छा होगा, आपका आउटकम बहुत अच्छा आएगा और आपकी एनर्जीज बैलेंस रहेंगी। आप अपने दोस्तों से, आपके कोई पुराना दोस्त, कोई पुराना मित्र, कोई फ्रेंड, कोई घर परिवार का सदस्य जो पुराना आपसे मिलने वाला है, उससे आपकी मुलाकात बहुत याद भरी होगी। आप में से बहुत से लोग ना अपने पुराने दोस्तों से मिलेंगे और उनके साथ अपना कुछ समय ज़रूर बिताएंगे और आप मिलकर भी अपनी पुरानी यादों को साझा करेंगे कि ऐसा किया था उस समय पर, ऐसे थे हम लोग, इतने केयरलेस थे, इतना मज़ा करते थे। तो ये सारी एनर्जीज भी next 15 days में रहेंगी। काम का प्रेशर तो रह ही सकता है क्योंकि यहाँ पर मुझे टू ऑफ अबंडेंस की एनर्जी बता रही है कि आप जगलिंग करेंगे कुछ चीज़ों में, जिसकी वजह से ऐसा लगेगा जैसे आप किसी तरफ भी ध्यान नहीं दे पा रहे हो। बहुत सारी जगलिंग मन में चल रही है और आउटपुट कुछ भी नहीं निकल रहा। कभी ये काम कर लिया, कभी वो कर लिया, कभी घर संभाल लिया, कभी काम पे चले गए, तो एक तरफ फोकस नहीं रहेगा, जिसकी वजह से थोड़ी जगलिंग रह सकती है।
आपके लिए यहाँ पर मैंने दो कृष्णा संदेश भी लिए हैं, फ्लो विद द रिदम और टफ टाइम्स। तो कृष्णा आपसे कहना चाहते हैं कि आपको ज़िंदगी के रिदम के साथ चलना चाहिए। ज़िंदगी हमें बता देती है कि रिदम क्या है, कभी ऊपर कभी नीचे, कभी ऊपर कभी नीचे, ये फ्रिक्वेंसी तो चलती ही रहती है, पर लाइफ का एक रिदम भी सेट होता है जो हम खुद क्रिएट कर सकते हैं। अपनी ज़िंदगी के रिदम हम खुद बना सकते हैं। तो भगवान ये कहना चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी का जो रिदम है उसके साथ आपको फ्लो करना चाहिए और जो ज़िंदगी में टफ टाइम आते हैं उसको इसी फ्लो के साथ बिताना चाहिए। आप अपने रिदम को हिलने ना दें। जिस तरह से आप ज़िंदगी में कुछ अच्छा रिदम बनाते हैं उसी रिदम के साथ अपनी ज़िंदगी को जीने की कोशिश करें। यही असली बैलेंस है जो आपको क्रिएट करना है। next 15 days आपके लिए यही लेकर आ रहे हैं। आगे है सिक्स ऑफ एक्शन और है two of abundance. Six of action की एनर्जी जो है वो आपको ये बता रही है कि जब आप इस रिदम को बिल्कुल अपने रिदम के साथ मैच कर लेंगे, जब आप ज़िंदगी में हमेशा बैलेंस करके चलना सीख लेंगे, तो आपके एक्शंस का रिवॉर्ड आपको मिलेगा। जो आप एक्शन लोगे ना उसका आपको रिवॉर्ड मिलेगा और 15 दिन में आपको उसका रिज़ल्ट बहुत अच्छे रूप में मिलेगा। बस आपको इसको समझ लेना है, इस एनर्जी को समझना है और आप वो अचीव कर लोगे जो आप टारगेट करोगे, जो आप अपने गोल्स बनाओगे, तो आपकी वो विश ज़रूर पूरी हो जाएगी। पर पहले आपको ये सारी बातें मेरी माननी पड़ेंगी, उसके बाद ये टफ टाइम जाएगा और आपके जो भी एक्शंस हैं उनका रिवॉर्ड आपको मिलेगा। इसके साथ साथ कुछ और कार्ड्स हैं, नंबर 17 है, नंबर 29 है, नंबर 36 है। तो चलिए उनको भी कुछ जान लेते हैं, वो आपसे क्या कहना चाहते हैं। नंबर 17 स्ट्रोक की एनर्जी बताती है कि आपकी लाइफ में अगले 15 दिनों में कोई मूवमेंट आने वाला है, कोई न्यू साइकिल बिगिन होगा और हो सकता है कि किसी ओल्ड साइकिल का एंड हो और आप एक नए साइकिल में प्रवेश करें। इस नए साइकिल में आपको मूवमेंट रह सकती है, आपको कहीं जाना पड़ सकता है, कहीं बाहर जाना हो सकता है, ट्रैवलिंग हो सकती है, कोई चेंज आपकी ज़िंदगी में आएगा। वो चेंज ऐसा भी हो सकता है कि आपको कहीं घर बदलना पड़े, कहीं और माइग्रेट होना पड़े। तो ये जो चेंज है ये आपके लिए ट्रैवलिंग से रिलेटेड होगा, पर मैं ऐसा ज़रूर कहूँगी कि सब लोगों के लिए चेंज हो ऐसा ज़रूरी नहीं है, क्योंकि ये General reading है तो आप अपने साथ इसे कोरिलेट करके चेक कर सकते हैं। अगर आपकी कोई ऐसी जॉब है जहाँ पर आपको प्रमोशन मिलने के चांसेस हैं तो हो सकता है कि इसलिए आपकी माइग्रेशन हो, आपको प्रमोशन मिल जाए। और कुछ लोगों के लिए आप कोई नया घर खरीदना चाहते हैं, नया नई जगह पर जाना चाहते हैं तो वहाँ पर आपको माइग्रेट होना पड़ सकता है। तो अपनी अपनी सिचुएशन के अकॉर्डिंग इस चेंज को आप एक्सेप्ट कर सकते हैं। और कुछ लोगों के लिए मुझे ये भी लगता है कि ये चेंज आपकी लाइफ में ट्रांसफॉर्मेशन के लिए आ रहा है।
आप लोगों में से बहुत से लोग जो घर पर बैठे रहते हैं, जो कुछ भी करना नहीं चाहते, जो कंफर्ट जोन से बाहर नहीं निकलना चाहते, बच्चों में ये अक्सर प्रॉब्लम रहती है। बच्चे घर पर बैठकर लेथार्जिक हो जाते हैं, आलसी हो जाते हैं, कोई भी काम नहीं करना चाहते, सब काम के लिए वो पेरेंट्स पर डिपेंड होना चाहते हैं। तो ऐसे बच्चों के लिए माइग्रेशन ज़रूरी है। ऐसे बच्चों को अपने आप से दूर कर देना ज़रूरी है ताकि वो कुछ सीखें, लर्निंग करें, ज़िंदगी में अगर आए हैं तो अपने पैरों पर खड़ा होना सीखें। इसलिए बच्चों को अपने आप से दूर करना पेरेंट्स के लिए बहुत ज़रूरी होता है। कई पेरेंट्स अपने बच्चों को बहुत ज़्यादा पैम्पर करते रहते हैं, उनको अपने गले से लगा कर रखते हैं और बड़े होने तक भी वो उनका साथ नहीं छोड़ते। ये अच्छी बात बहुत है, पर उन बच्चों के लिए नहीं जो अपने पेरेंट्स के साथ रहकर कुछ सीख नहीं रहे हैं, जिनको सीखने के लिए कहीं जाने की ज़रूरत है। उन बच्चों के लिए next 15 days में एक बहुत अच्छा डिसीजन रहेगा जो पेरेंट्स अपने बच्चों को भेजेंगे और कुछ नई चीज़ों को सीखने के लिए उनको गाइड करेंगे। तो ऐसा ज़रूर कीजिए, मैं आपको यही एडवाइस कर रही हूँ। और नेक्स्ट कार्ड है नंबर 29। ये कार्ड है एक फीमेल एनर्जी का, एक फेमिनिन फिगर का। तो ये आपके फीमेल बिहेवियर को रिप्रेजेंट करता है। ऐसे में आपका कोई क्लोज फ्रेंड, कोई फैमिली मेम्बर जो एक फीमेल हो सकती है, आपकी लाइफ में एक इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करेगा। हो सकता है कि आपकी एनर्जी थोड़ी इमोशनल ज़्यादा रहे और आप ही खुद वो फेमिनिन पार्ट प्ले करें, ऐसा भी हो सकता है बहुत से लोगों के लिए। जो फेमिनिन एनर्जी होती है वो बहुत इंट्यूटिव और स्पिरिचुअल होती है। तो ये समय ऐसा रहेगा next 15 days, जितना आप इंट्यूटिवली अपने आप को स्ट्रॉन्ग करेंगे और अपने अंदर की फीमेल एनर्जी को जगाएंगे, चाहे आप मेल हैं तो भी, और अगर आप फीमेल हैं तो, तो आप जगाएंगे ही। अगर आप मेल हैं तो आप अगर अपने अंदर की फेमिनिन नेचर को या फेमिनिन एनर्जी को जगाते हैं तो इसके रिज़ल्ट आपको बहुत अच्छे आएंगे, क्योंकि आप जब ऐसा करेंगे तो आप स्पिरिचुअली कनेक्ट होंगे और आपको इसके रिज़ल्ट बहुत ही अच्छे मिल सकते हैं। तो ये इम्पॉर्टेंट मैसेज है आपके लिए कि आपको इस टाइम पर अगले 15 दिनों में अपनी एनर्जी को फेमिनिन में कन्वर्ट करना है ताकि आप वो चीज़ें देख पाएँ जो प्रैक्टिकल होकर नहीं देख पा रहे। इंट्यूटिवली आप स्ट्रांग हो तो ये चीज़ें आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। अब मैं बात करूंगी यहाँ पर नंबर 36 कार्ड की। ये जो कार्ड है ये आपके बर्डन्स को बता रहा है। ये आपके बर्डन्स जो आपकी ज़िंदगी में आपके ऊपर हैं, कुछ अच्छे और कुछ बुरे, क्योंकि बर्डन्स तो बहुत से तरीके के हो सकते हैं। फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ तो बहुत अच्छे तरीके की भी हो सकती हैं और बहुत बुरे तरीके की भी हो सकती हैं। बुरा तरीका ये होगा कि बर्डन इतना ज़्यादा हो गया कि हेल्थ के इश्यूज स्टार्ट हो चुके हैं, और अच्छा ये हो सकता है कि फैमिली है, प्यार है, सब कुछ है, पर बर्डन बहुत ज़्यादा है, काम बहुत ज़्यादा है, तो वो एक अच्छा बर्डन हम कह सकते हैं। तो यहाँ पर ये आपके बर्डन्स को रिप्रेजेंट कर रहा है। कुछ लोगों के लिए कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जो वो मैनेज नहीं कर पाएंगे और कुछ ड्यूटीज़ ऐसी होंगी जिनको वो मैनेज कर लेंगे, तो बर्डन बहुत ज़्यादा रहने वाला है। next 15 days में कुछ लोगों के लिए ऐसी चीज़ें हो सकती हैं, कई लोगों के लिए ऑफिस में, कई लोगों के लिए घर में, कई लोगों के लिए बिजनेस में, कि कुछ इंटॉलरेंस हो सकती है। आपको कुछ ऐसी चीज़ें दिखाई देंगी या आप उनको सुनेंगे जिनको आप टॉलरेट नहीं कर पाएंगे, तो ये बिहेवियर आपका रहेगा कि आपसे बर्दाश्त नहीं होंगी चीज़ें। आपको उसके लिए भी मैं ये एडवाइस करना चाहती हूँ कि लाइफ में बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको हम बर्दाश्त नहीं कर सकते, पर हमें फिर भी उसको बर्दाश्त करना पड़ता है। तो आपको भी ऐसा ही सोचना है कि चाहे आप उसे बर्दाश्त कर सकें या ना कर सकें, पर आपको उसे बर्दाश्त करना है और आपको अपनी एनर्जी को उसके लिए इम्बैलेंस नहीं करना। कई बार लोगों की बातें हर्ट करती हैं, आप उसको बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। कई बार किसी ने कुछ इतना बुरा कह दिया जिसकी वजह से आप बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। कई बार घर परिवार में ही ऐसी बातें हो जाती हैं जिसकी वजह से आपको लगेगा कि कुछ भी बर्दाश्त नहीं हो रहा, पर आपको अपनी एनर्जी को बैलेंस रखना है, क्योंकि यही लाइफ को सही तरीके से चलाने का एक नियम है। और अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आपकी एनर्जी डिस्टर्ब होगी, किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, वो कोई भी हो। तो इसलिए आपको बैलेंस रखना है, बहुत ज़रूरी है इसको बैलेंस रखना। ये एडवाइजेज़ मैं इसलिए देती हूँ कि आप अपनी एनर्जीज़ को उसी जगह पर लगाएं जहाँ उसकी ज़रूरत है। अगर आप अपनी एनर्जी को इन फालतू की बातों में इस्तेमाल करोगे तो आप अपनी वैल्यू को कम कर लोगे। तो अगर आप अपनी वैल्यू को बनाए रखना चाहते हो, अगर आप चाहते हो कि लोग आपको रिकग्नाइज़ करें, तो आपको इन सब झंझटों में नहीं पड़ना है। तो ये थी आज की रीडिंग। next 15 days आपके लिए क्या लेकर आ रहे हैं, मैंने सारी बातें आपसे शेयर की हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इसे लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए stay blessed, stay positive, thank you. अब मैं बात कर रही हूँ जिन्होंने इस एंजल नंबर को चूज़ किया है, 1212 को जिन्होंने चूज़ किया है। अगर आपको ये नंबर बार-बार दिखाई देता है या आप इससे कनेक्ट हो रहे हो तो ये रीडिंग अब आपकी होगी। next 15 days आपके लिए क्या लेकर आ रहे हैं आज हम यही देखेंगे, जो आपको पहले ही जानना ज़रूरी है, आपकी एनर्जीज कैसी रहेंगी और क्या-क्या ऐसा है जो आपको करना है, क्योंकि कुछ दिन ऐसे होते हैं जब हमें वही एनर्जी इस्तेमाल करनी चाहिए जिसके लिए वो दिन बने होते हैं। एनर्जी का फ्लो तो हमेशा ही होता रहता है, पर कुछ दिन कोई ख़ास एनर्जीज भरे होते हैं तो हमें उसी तरफ फोकस करना है। कभी हमारा क्रिएटिव माइंड बहुत एक्टिव होता है, कभी हमारा फिजिकल माइंड बहुत एक्टिव होता है। तो हमें आज यही देखना है कि कौन सी एनर्जीज ऐसी हैं जो next 15 days में रोल प्ले करेंगी। तो चलिए बात करते हैं पाइल नंबर 2 की। पाइल नंबर 2 यहाँ पर फर्स्ट एनर्जी ही इतनी अच्छी है कि ये रीडिंग तो बहुत मज़ेदार होने वाली है। तो आप लोग कनेक्टेड जल्दी से हो जाइए और देखते हैं आपके लिए द सन की एनर्जी क्या कह रही है।
सन एक ऐसा प्लेनेट है जो बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक है, बहुत ऊर्जावान है, क्योंकि हम सब लोग इस सूर्य से ही ऊर्जा लेते हैं। सूर्य साक्षात भगवान है, कोई ऐसे भगवान नहीं है जो हमें दिखाई देते हैं, पर सूरज की रोशनी ऐसी है जो हमें साक्षात ऊर्जा भी देती है, जीवन भी देती है और हमें दिखाई भी देती है। तो इसलिए इसे आप अपने अगले 15 दिन के लिए भगवान मान सकते हैं और इनकी पूजा अर्चना कर सकते हैं। आप इनको जल दे सकते हैं, क्योंकि ये 15 दिन आपकी एनर्जी को भरपूर तरीके से जागृत करने वाले हैं, आपको पूरी तरह से एनर्जेटिक कर देने वाले हैं। तो 15 दिन आप सूर्य को जल दें, सूर्य आराधना करें, सूर्य मंत्र का जप करें। अगर आप कुछ भी नहीं कर सकते तो सूर्य नमस्कार ही कर लें, इससे भी आपको अच्छा महसूस होगा और आप अपनी एनर्जी का भरपूर इस्तेमाल कर पाएंगे। तो ये एक रेमेडी हो गई आपके लिए। तो आप इस रेमेडी को ज़रूर करना और 15 दिन इसके पूरे अच्छे से लाभ लेना और इसके फ़ायदे लेना। इसके साथ साथ यहाँ पर और भी अच्छी अच्छी एनर्जीज़ हैं। टेन ऑफ कप्स है, नाइट ऑफ कप्स है, एस ऑफ वॉन्ड है, तो सभी पॉजिटिव वाइब्स मुझे यहाँ पर दिख रही हैं। आने वाले 15 दिनों में कोई गुड न्यूज़ आपको ज़रूर मिलेगी। कुछ ना कुछ ऐसा होगा जो आपके लिए बहुत अच्छा होगा, जिसके लिए आपने बहुत पेशेंस दिखाया है, आपने बहुत समय से इंतज़ार किया है। कुछ ऐसी गुड न्यूज़ आपकी फैमिली को लेकर हो सकती है, किसी के लिए ये गुड न्यूज़ उसके परिवार की बढ़ोतरी को लेकर हो सकती है, आपके परिवार में ग्रोथ हो सकती है, किसी छोटे बच्चे के आने की खुशी आपको मिल सकती है, या आपके घर में कोई ऐसी सूचना मिल सकती है, न्यूज़ हम जिसे कहते हैं, तो ऐसी न्यूज़ भी आपके घर में आ सकती है। तो बहुत सारे लोगों के लिए ना मुझे ये हैप्पी मूवमेंट्स बहुत ज़्यादा नज़र आ रहे हैं। तो next 15 days जिस जिसके लिए भी ये खुशी का माहौल बन रहा है, कमेंट ज़रूर करना कि कोई शादी है, कोई सेरेमनी है, कोई प्रेगनेंसी की न्यूज़ है, या कोई आपके घर में ऐसी न्यूज़ है कि गोद भराई हो रही है। तो कुछ ऐसी न्यूज़ जो भी मुझे यहाँ पर नज़र आई मैंने आपको बता दिया। अगर आपके किसी के भी घर में ये हो रहा है तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करना, क्योंकि अच्छी बात, अच्छी खबर के लिए हम सब आपके साथ हमेशा हैं और उसे हम भी उतना ही अच्छे से, अ, ब्लेस करेंगे जितना आप लोग कर रहे हैं। तो इसलिए कमेंट करके ज़रूर शेयर कीजिएगा अपनी खुशियों को, क्योंकि कहा जाता है खुशियाँ बांटने से बढ़ती हैं और दुख बताने से कम हो जाते हैं। तो इसलिए दोनों में ही आपको हमेशा लोगों के साथ मिलकर चलना है और अपने सुख दुख बांटने हैं। तो ऐसा करने से आपको अच्छा महसूस होगा, चाहे आप खुश हैं चाहे आप परेशान हैं। पर यहाँ पर next 15 days आपके लिए बहुत सारी ब्लेसिंग्स के हैं। एस ऑफ वॉन की यहाँ पर ये एनर्जी बता रही है कि कोई ना कोई काम आप में से बहुत से लोग शुरू करना चाहते हैं और ने-, अगले 15 दिन में शुरू करते हुए मुझे दिख रहे हो। तो ये जो अगले 15 दिन हैं आपके लिए अच्छे, बहुत अच्छे 15 दिन हैं। आप अपना कोई भी काम जिस पर आप फोकस कर रहे थे आप शुरू कर सकते हो।
अगर आप बहुत देर से वेट कर रहे थे कि कब शुरू किया जाए तो ये 15 दिन आपके लिए अच्छे हैं, आप कर सकते हैं। इसके साथ साथ है पेशेंस और let go false ego की एनर्जी। तो कृष्णा संदेश है कि पेशेंस साथ में रखना है और आपने इसको रखा भी है, जिसका रिजल्ट आपको मिलने वाला है 15 दिन में। और इसके साथ साथ आपको ईगो को let go करना है। अगर आपके अंदर ये झूठी ईगो आ जाएगी कि मेरे पास तो बहुत कुछ है, मेरी तो भगवान सुन लेते हैं, तो आप अपने आप को ही नज़र लगा लोगे। इसलिए इस फॉल्स ईगो से हमेशा दूर रहना, घमंड से दूर रहना, क्योंकि ये आपको गलत चीज़ों में डाल सकता है। कई बार ऐसा होता है कि इंसान के पास सब कुछ आ जाता है, उसके बाद उसकी आवाज़ ही बदल जाती है, उसके बाद उसका प्रभाव बदल जाता है, उसके एटीट्यूड में चेंज आ जाता है। तो ये ईगो ही होती है और इस ईगो को आपको अपने रास्ते में नहीं आने देना, क्योंकि ये ईगो कुछ देर के लिए तो आपको अच्छी लगेगी, पर बाद में जो इसके रिजल्ट्स हैं, जो इसके कॉन्सिक्वेंसेज हैं, वो गलत हो जाएंगे। तो इसलिए आपको ईगो नहीं आने देना है। ईगो को आप अपने आप से दूर रखें। बाकी रिजल्ट्स आपके लिए बहुत बहुत अच्छे हैं। गार्डियन ऑफ थॉट यहाँ पर ये बता रहा है कि इस टाइम पर आप जो भी सोचोगे, जो आपके विचार होंगे, जो आपके मन में आ रहे होंगे आइडियाज़, वो आप इम्प्लीमेंट कर पाओगे। और ये आइडियाज़ बहुत ही अच्छे आइडियाज़ होंगे जिस पर आप काम कर सकते हो, जो आपके आउटपुट के लिए बहुत अच्छे हैं, बिजनेस को ग्रो करने के लिए अच्छे हैं। तो अपने आइडियाज़ को इम्प्लीमेंट करने की next 15 days में कोशिश ज़रूर करना, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि एनर्जीज इस तरह की होती हैं कि नए नए आइडियाज़ आते हैं, नई नई चीज़ें समझ में आती हैं, नए थॉट्स आते हैं। तो ये जो टाइम है ये इसी तरह की न्यूज़ का है, ये इसी तरह के थॉट प्रोसेस का है कि आपको नए नए आइडियाज़ आएंगे। और भगवान ने एक की आपके पास छोड़ी है, आपको दिख रही है यहाँ पर गोल्डन कलर की की, नंबर 33 कार्ड, इसमें एक की नज़र आ रही है जो आपकी सक्सेस की की है। तो भगवान ने आपको बता दिया है, ईश्वर ने आपको संदेश दे दिया है कि जो आप सोच रहे हो उसी के अंदर ही सारे ताले की चाबियां हैं और जो आप सोच रहे हो ना वहीं से ही वो चीज़ सुलझेगी। आपको किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है, बस अपने थॉट प्रोसेस पर काम करो और निकालो, सॉल्यूशंस निकालो वहाँ से। चाबी आपके पास है, बस आपको उस ताले को खोलना है और आपको सॉल्यूशंस मिल जाएंगे। इसके साथ साथ हमारे पास एक और एनर्जी है, वो है नंबर 34। 34 कार्ड की ये एनर्जी पता है क्या बता रही है आपको कि आपके लिए अबंडेंस आने वाली है, आपके लिए अपॉर्चुनिटीज़ आने वाली हैं और इसको आप कैसे लोगे बस आपको ये सीखना है। वेल्थ आने वाली है बहुत सारी। किसी के लिए ये वेल्थ और ये अबंडेंस खुशियों के रूप में हो सकती है, किसी के लिए फैमिली के रूप में हो सकती है, किसी के लिए नए बिजनेस के रूप में हो सकती है और किसी के लिए आ, किसी और तरह की वेल्थ भी हो सकती है। तो वेल्थ तो बहुत सारे तरह की होती है, अबंडेंस भी बहुत सारे तरह की होती है। तो जीवन में कुछ भी आपके पास आ रहा है उसे आप अपनी वेल्थ माने। जो भी छोटी सी भी अगर अच्छी खबर मिलती है ना तो भगवान को ग्रेटिट्यूड करें कि इतनी अबंडेंस उन्होंने आपके जीवन में दी है।
आपको बहुत अच्छा उसका फीलिंग जो है वो बहुत अच्छी आएगी। तो इसलिए ये ज़रूर करके देखना। और ये जो नंबर 19 की एनर्जी है ये भी कुछ कहने के लिए आपके पास है। तो नंबर 19 मुझे ये बता रहा है कि आप में से बहुत से लोग किसी के साथ डिस्कनेक्ट होने वाले हो। यहाँ पर डिस्कनेक्ट क्यों होने वाले हो? अबंडेंस के लिए भी हो सकते हो कि कोई ऐसी दिक्कत जो है वो आए जिसकी वजह से आपको लगे कि अबंडेंस या वेल्थ तो बहुत ज़्यादा है पर लोग आपसे डिटैच इसलिए हो रहे हैं या आप लोगों से डिटैच इसलिए हो रहे हो क्योंकि आप उनको दिखाना नहीं चाहते, क्योंकि आप उनको बताना नहीं चाहते, या कहीं ना कहीं कुछ फॉल्स ईगो आ जाएगी या कुछ ऐसा आ जाएगा जिससे आप थोड़ा सा उनसे आइसोलेट हो सकते हैं। तो ऐसा नहीं करना, ऐसा बिल्कुल भी मत करना। एक अथॉरिटेटिव नेचर आपके अंदर दिखाई देगी जो आपको कहीं ना कहीं आपकी बाउंड्रीज से अलग कर सकती है। तो अगर आपके पास अबंडेंस आता है, अगर आपके पास वेल्थ बहुत ज़्यादा आती है या किसी भी तरह की खुशी आती है तो दूसरों से बांटना। आपको ये जब आप बांटेंगे ना तो उससे आपको और भी अच्छा फीलिंग आएगी। लोनलीनेस से ज़्यादा अच्छा होता है कि आप किसी के साथ मिलकर अपनी बात करें, अपनी बात को दूसरों के सामने रखें, पर वो दूसरे वो लोग होने चाहिए जिनको आप विश्वास कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि किसी के आगे भी आप अपनी बात किसी को भी बता दो, ऐसा बिल्कुल भी मत करना। आपको पता होगा कि आपके कौन अपने हैं, कौन पराए हैं, तो आपको उनके साथ अपनी बात को कहना है। कई बार ऐसा होता है कि बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होने के कारण या बहुत सारी अथॉरिटी एक इंसान के पास आ जाने के कारण वो थोड़ा इस तरह का हो जाता है कि किसी के साथ अच्छे से बात ना करना, अपने आप को हिडन कर लेना, अपने आप को मिस्टीरियस बना लेना। तो ये एनर्जीज़ ना टॉवर की एनर्जीज़ हैं। ये बताती हैं कि आप बिल्कुल ब्रेकअप कर लोगे अपने आप से, खुद से, दूसरों से। तो ये चीज़ अच्छी नहीं है, इसको आप अपनी एनर्जी से बिल्कुल दूर रखना, ये एडवाइस है आपके लिए। ये कार्ड इसीलिए आया है कि आपकी एनर्जी ऐसी कन्वर्ट हो सकती है, ट्रांसफॉर्मेशन इस लेवल पर भी हो सकता है, पर आपको उसे आने नहीं देना अपनी ज़िंदगी में और आपको इस टॉवर के एनर्जी को अपने आप से दूर रखना है। अगर ये कोशिश आप खुद से करेंगे, अपने थॉट प्रोसेस से करेंगे, तो बहुत आराम से आप रिकवर हो जाएंगे और हील कर लेंगे खुद को। तो इसको आप ज़रूर करना। बाकी सब एनर्जीज़ बहुत बहुत अच्छी हैं, इसको आप एंजॉय करना, क्योंकि जो अच्छी एनर्जीज़ होती हैं उसे एंजॉय करना चाहिए और जो कुछ भी बुरा होने वाला होता है उसे निकाल कर बाहर कर देना चाहिए। तो ये थी next 15 days की एनर्जीज़। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए stay blessed, stay positive. Thank you.